नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel way of career में। तो दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों ऐसे ही नई नई भर्तियों के लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको हमारे चैनल पर मिल जाते हैं दोस्तों। तो आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, वीडियो को लास्ट तक देखना, आपको पूरा कंप्लीट समझ में आएगा। हम एक एक चीज़ डिटेल में बताने वाले हैं। तो सबसे पहले बात की जाए कि भर्ती किस विभाग में है, तो आपने जैसा कि थंबनेल में देखा है, भारतीय वानिकी अनुसंधान, इस इसका मुख्यालय जोधपुर में है दोस्तों। वैसे तो ये वैकेंसी आपके लिए सेंटर लेवल की है, इंडियन स्तर पर, यानी कि भारत के पूरे भारत में कोई भी व्यक्ति इस फॉर्म को लगा सकता है, लेकिन इसका जो मुख्यालय है वो जोधपुर में होने के कारण राजस्थान के जो राजस्थान से जो बिलोंग करते हैं उनके लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण भर्ती होने वाली है दोस्तों। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों, इसमें आपको एक फ़ायदा मिल रहा है कि आपको दसवीं बारहवीं पास, आप अगर दसवीं पास हैं तो भी ये फॉर्म लगा सकते हैं, ऑनलाइन ये फॉर्म लग रहे हैं। और आप अगर बारहवीं पास हैं या फिर आपके पास वो जो बीएससी कर रखे है आपने, जिस भी स्तर से बता रहे हैं हम आ, आपको वीडियो में आगे बता रहे हैं, जो जो आपने कर रखा है वो कंप्लीट डिटेल हम आपको दे रहे हैं। तो दोस्तों ये फॉर्म सबसे पहले मैं बता दूं ऑनलाइन हो रहे हैं बाईस अप्रैल को। चलिए वीडियो में आगे देखते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करी जाए कि ये भर्ती कब से ऑनलाइन हो रही है, तो दोस्तों ये भर्ती हो रही है तेईस मार्च से। तेईस मार्च से आप अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन। अब ये ऑनलाइन कैसे आवेदन करना है ये डिटेल भी हम आपको वीडियो में लास्ट तक बता देते हैं। तो इसके बाद में आपको क्या करना है, तेईस मार्च से ये फॉर्म है और इसकी लास्ट डेट दे रखी है दोस्तों चौबीस अप्रैल, ठीक है, चौबीस अप्रैल तक आप ये फॉर्म लगा सकते हैं। अब बात करते हैं इसके जो नोटिफिकेशन है वो हम आपको दिखाएंगे और आपको वो प्रोवाइड भी करवाएंगे नोटिफिकेशन, ठीक है, जिससे आपको दुविधा में ना रहो कि ये फेक वैकेंसी है या फिर आप ऐसे बोलो कि फेक है, तो ये रियल वैकेंसी है, हम आपको इसकी पूरी डिटेल देने वाले हैं। अब इसमें बात करते हैं दोस्तों सबसे पहले कि कितनी पोस्ट पर कितनी वैकेंसी है। सबसे पहले बात आती है एलडीसी, तो एलडीसी की दोस्तों इसमें चार वैकेंसी है। उसके बाद में आता है वन रक्षक, वन रक्षक की आपके पास है एक वैकेंसी। उसके बाद में बात करते हैं एमटीएस की, उस एमटीएस की दोस्तों आपके पास है आठ वैकेंसी। उसके बाद में तकनीकी की है तीन वैकेंसी और जो टेक्नीशियन पोस्ट है उसके लिए है दो वैकेंसी। दोस्तों वैकेंसी ज़रूर कम है, लेकिन राजस्थान से जो बंदा बिलोंग करता है उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट भर्ती है दोस्तों ये। अब उसके बाद में बात करते हैं दोस्तों इसमें एज लिमिट की। तो एज लिमिट की बात करते हैं तो एज लिमिट आपको दे रखी है कम से कम अठारह और ज़्यादा से ज़्यादा चालीस। अब बात करें कि ये एज कब तक होनी चाहिए, ये एक एक दो हज़ार इक्कीस तक ये डेट ऑफ बर्थ आपकी इससे मैच होनी चाहिए, यानी कि एक एक दो हज़ार इक्कीस तक आपकी एज या तो अठारह या फिर चालीस, इन दोनों के बीच में होनी चाहिए। तो दोस्तों मेरे हिसाब से ये बहुत ही अच्छा मौका है अगर आप फॉर्म को अप्लाई करते हो तो। इसके बाद में दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाते हैं।
ये देखिए दोस्तों, जो मैंने आपको बताया है वो ही मैं आपको अब एक बार दिखा देता हूँ नोटिफिकेशन में। मैं आपको ऑफिशियल इस ये आप देखिए लिखा हुआ, इसके बाद में मैं आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी दिखाऊंगा और आपको वो नोटिफिकेशन आपको प्रोवाइड भी कराऊंगा, जिससे आप अपने फ़ोन में भी उसको खोल के देख सकते हैं। तो सबसे पहले इसमें देखिए जोधपुर में इसका मुख्यालय, वहाँ पे आपको बता रखा है एलडीसी वनरक्षक एमटीएस इन सभी पदों पर भर्ती निकली है, जैसा कि मैंने आपको बताया था वही है। और इसमें 23 मार्च 2021 से 22 अप्रैल 2021 तक आप, आप आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद में आपको पूरी डिटेल इसके आगे और भी दिखा रहा हूँ, ठीक है। ये देखिए, जैसा मैंने बताया था कि 18 से 40 वर्ष इसमें उम्र रखी गई है और अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति की और पिछड़ा वर्ग के लिए स्पेशल छूट है, तो वो आपको जितनी छूट मिलती है उस हिसाब से आपको छूट मिलेगी। उसके बाद में देखिए, ये मैंने पोस्ट आपको बताई थी, एलडीसी के 4 पद हैं, वनरक्षक का 1 पद है, मल्टीटास्किंग स्टाफ का 8 पद हैं और तकनीकी सहायक के 3 पद हैं और टेक्नीशियन के 2 पद हैं। इसके बाद में आगे देखते हैं, अब इसमें योग्यता देखते हैं दोस्तों, मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है ये। अब देखिए इसमें शैक्षणिक योग्यता 10वीं और 12वीं पास होना चाहिए। इसके अलावा अन्य पदों के लिए अलग अलग योग्यता रखी गई है, जैसा कि मैंने आपको बताया था। अब सबसे पहले बात करें एमटीएस के पद के लिए, तो दोस्तों एमटीएस के पद के लिए आपको 10वीं पास होना अनिवार्य है। एलडीसी के पद के लिए आपको 12वीं उत्तीर्ण होना अनिवार्य है और अंग्रेजी हिंदी का टाइपिंग का टेस्ट भी लिया जाएगा। कम से कम 35 की स्पीड जिस बंदे की आ रही है तो वो इसमें लग सकता है। उसके बाद में फॉरेस्ट गार्ड की मैंने जो बात की थी, वन रक्षक की, उसके लिए आपको 12वीं विज्ञान सब्जेक्ट से होना चाहिए, यानी कि साइंस से आपकी प्लस टू होनी चाहिए। उसके उसके बाद में इस पद के लिए दक्षता परीक्षा का आयोजन भी किया जाएगा, ठीक है। जो ऊपर वाले पोस्ट हैं उसमें आपको कोई एग्ज़ाम नहीं होगा, इसमें आपका एग्ज़ाम भी कराया जाएगा, ठीक है। उनमें इंटरव्यू बेस पे होगा सिलेक्शन और इसमें एग्ज़ाम है। उसके बाद में आता है टेक्निकल असिस्टेंट। इस पद के लिए आवेदन के लिए उम्मीदवार का रसायन विज्ञान विषय के साथ कृषि विज्ञान में बीएससी उत्तीर्ण होना चाहिए। उसके बाद में आता है टेक्नीशियन। अब टेक्नीशियन की बात करें दोस्तों, टेक्नीशियन में मान्य प्राप्त मान्यता प्राप्त बोर्ड से 10वीं पास उम्मीदवार जिन्होंने इलेक्ट्रीशियन प्लम्बर में आईटीआई का डिप्लोमा किया है। जो बंदा 10वीं पास करके और आईटीआई की है उसने इलेक्ट्रीशियन प्लम्बर से, तो उसके लिए है टेक्नीशियन की। अब बात करते हैं दोस्तों इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन की। अब आपके सामने स्क्रीन पर ऑफिशियल नोटिफिकेशन खुल रहा है दोस्तों, ध्यान से देखना। ये है दोस्तों इस भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन। मैं इसको थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ आपको। देखिए, शुष्क वन अनुसंधान संस्थान भारतीय वानिकी, ये आप कंप्लीट इसमें पढ़ के देख सकते हैं और पाली रोड जोधपुर पे इसका मुख्यालय है। उसके बाद में बात करते हैं इसमें वैकेंसी की, जो मैंने आपको बताया था वो पूरी डिटेल इसमें आपको दे रखी है, सैलरी वाइज दे रखी है दोस्तों। सैलरी भी अच्छी मिल रही है इसमें। देखिए ये आप अलग-अलग उस पर अलग-अलग वैकेंसियाँ देख सकते हैं और 22 अप्रैल इसकी लास्ट डेट है दोस्तों। ये देख लीजिए आप, कंप्लीट डिटेल इसमें दे रखी है। अगर आप ये नोटिफिकेशन डाउनलोड करना चाहते हो तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, वहाँ से आपको ये कंप्लीट नोटिफिकेशन आपको वहाँ से मिल जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं इस फॉर्म को कैसे लगाना है। इस फॉर्म को अप्लाई ऑनलाइन आवेदन है। मैं बता देता हूँ आपको कौन सी साइट पर जाके आपको आवेदन करना है।
तो दोस्तों ये देखिए आपको आवेदन कैसे करना है। भर्ती के आवेदन के लिए आपको एसएसओ पोर्टल, जिस प्रकार से अपन राजस्थान पुलिस का फॉर्म लगाते हैं तो एसएसओ पोर्टल पर जाते हैं, तो उसी प्रकार से एसएसओ पोर्टल पर आपको जाना है। उसके लिए आपको एसएसओ आईडी की जरूरत होगी। अब आपको एसएसओ आईडी अगर नहीं बनानी आती है तो आपको उसको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगा वीडियो का, आप उसमें देख सकते हैं एसएसओ आईडी कैसे बनानी है। और वहाँ पे लिखा होगा रिक्वायरमेंट 2021, उस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको भर्ती इस प्रकार जानकारी मिलेगी जिस पर क्लिक करके ऑनलाइन फॉर्म पर क्लिक करना है, ठीक है। उस पर आप फिर उसके बाद आपको सही फॉर्म को भरकर और सबमिट कर देना है। इसके लिए जो फीस जो दे रखी है चालान उसमें आप देख सकते हैं, वो आपको बिल्कुल आप इस भर्ती का लिए आवेदन कर सकते हैं। तो राजस्थान से जो बंदा बिलोंग करता है उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो का यही समापन करते हैं। अगर आप वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर कर देना दोस्तों के पास, जिससे वो भी इस फॉर्म को लगा सकें। धन्यवाद।